हेलो दोस्तों, welcome to Dhauladhar updates YouTube channel. तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपके लिए हिमाचल प्रदेश की लेटेस्ट अपडेट्स लेके आया हूं 31 अगस्त 2020 की। हिमाचल प्रदेश में कोरोना का गढ़ बने दो जिले, तो कौन से दो जिले कोरोना के गढ़ बन चुके हैं तो इसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि इस कारण से बदलेंगी पोस्ट ग्रेजुएट परीक्षा की तिथियां। तो कौन सी जो है कारण है जिसकी वजह से जो है जो पीजी की परीक्षाएं शुरू होने वाली थी 15 सितंबर से, तो उनकी तिथियां जो है बदली जाएंगी। तो पूरी जानकारी बताएंगे आपको विद डिटेल और कोरोना के बारे में पूरी लिस्ट बताएंगे कौन से ज़िले में कितने मरीज़ हैं। तो वीडियो पर एंड तक बन रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन हमारे चैनल द्वारा मिल सके। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर करें और नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिमाचल जरूर लिखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले कोरोना अपडेट की बात कर लेते हैं। कोरोना का गढ़ बना सोलन और सिरमौर, उद्योगों के कामगार पाए जा रहे संक्रमित। पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं। सोलन और सिरमौर जिला कोरोना के मुख्य गढ़ बन गए हैं। औद्योगिक क्षेत्र होने के कारण दोनों जिलों में उद्योगों के कामगार संक्रमित पाए जा रहे हैं। सिरमौर में गोविंदगढ़ मोहल्ले में भी संक्रमण फैलने से जहां आंकड़ों में इजाफा हुआ, वहीं ऊर्जा मंत्री सुखराम चौधरी ने स्वागत समारोह से भी कोरोना की रफ्तार बढ़ गई है। मार्च महीने में लगे लॉकडाउन के बावजूद भी कोरोना का चक्कर टूट नहीं पा रहा है। सामाजिक दूरी के लिए बनाए गए नियम टूटने से भी संक्रमण फैल रहा है। आंकड़ों को लें तो सोलन में 1409 कुल पॉजिटिव मामले आ चुके हैं, जबकि यहां एक्टिव मामलों की संख्या तीन सौ बानवे पहुंच गई है। सिरमौर में कुल 860 मामले अभी तक आ चुके हैं, जबकि तीन सौ बयासी मामले अभी एक्टिव हैं। कांगड़ा में 836 कुल पॉजिटिव मामले पाए गए हैं, यहाँ 216 एक्टिव केस हैं। हालात यह है कि अब पॉजिटिव आ रहे लोगों को केंद्र की नई गाइडलाइन है तो उनके तहत जो है घरों में आइसोलेशन किया जा रहा है जो पॉजिटिव आ रहे हैं मरीज़। पॉजिटिव मामला आने के बाद पूरे मोहल्ले या वार्ड को नहीं बल्कि पॉजिटिव आने वाले व्यक्ति के मकान या आसपास के एक दो मकानों को कंटेनमेंट जोन में तब्दील किया जा रहा है। तो कहाँ कितने मामले, तो आप पूरी डिटेल देख सकते हैं यहाँ पे कि किस ज़िले में कितने मामले हैं। जिला संक्रमित और एक्टिव मामले बता रखे हैं। तो सोलन में सबसे ज़्यादा हैं, आप देख सकते हैं 1409 संक्रमित मामले हैं। सिरमौर में 860 हैं, कांगड़ा में 836 हैं, बिलासपुर में 302 हैं, चंबा में 415 हैं, हमीरपुर में 534 हैं, किन्नौर में इक्यासी हैं, कुल्लू में 243 हैं, लाहौल स्पीति में आठ हैं, मंडी में तीन सौ सतानवे हैं, शिमला में दो सौ चौबीस हैं, ऊना में चार सौ इक्यावन हैं। तो आप एक्टिव मामले भी देख सकते हैं इसी तरह। तो अगली खबर के बारे में बताते हैं। नेट के चलते बदलेगी पीजी परीक्षा की तिथियां, पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं। विश्वविद्यालय की ओर से पीजी परीक्षाओं के लिए जारी किए गए शेड्यूल में यूजीसी नेट की परीक्षाओं के निर्धारित होने पर बदलाव होगा। परीक्षा विंग की ओर से जारी हुए शेड्यूल में इसको लेकर साफ तौर पर सूची किया गया है कि प्रदेश भर से हजारों की संख्या में पीजी छात्र साथ में नेट भी देते हैं, इसलिए परीक्षा शेड्यूल में साफ किया गया है कि जारी शेड्यूल में नेट के कारण बदलाव जो है किया जा सकेगा। और इसके लिए परीक्षा नियंत्रण की ओर से सभी वरिष्ठ केंद्र अधीक्षकों को शेड्यूल में बदलाव के मुताबिक परीक्षा की व्यवस्था करवाने को कहा गया है। नेट 21 से 25 सितंबर 2020 तक संभावित है। 15 सितंबर से पीजी परीक्षाएं शुरू होनी है। शेड्यूल में बदलाव को लेकर विश्वविद्यालय वेबसाइट और मीडिया के माध्यम से सूचित करेगा। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जे एस नेगी ने कहा कि पीजी परीक्षाएं मंत्रालय और सरकार की ओर से जारी एसओपी को फॉलो करते हुए ली जाएंगी। तो ये थी आज की हिमाचल प्रदेश की लेटेस्ट अपडेट, जो दो अपडेट मैंने आपको बताई, कोरोना अपडेट और पीजी परीक्षाओं को लेकर जो अपडेट थी तिथियों को बदलने की। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को जरूर से SUBSCRIBE कर रखें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन हमारे चैनल द्वारा मिल सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी हिमाचल प्रदेश की कोरोना अपडेट के बारे में पता लग सके और पीजी परीक्षाओं को लेकर जो खबर आई है उसके बारे में भी पता लग सके। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।